स्वागत है दोस्तों सभी का एक और हमारे नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे फॉरेन खिलाड़ियों के बारे में जो कि Punjab kings इन्हें जरूर टारगेट करना चाहेगी और IPL के इस ऑक्शन में Punjab kings इन पे जरूर दाव खेलेगी और Punjab kings की टीम से हमें खेलते हुए भी दिखाई देने वाले हैं। दोस्तों कौन कौन से ये खिलाड़ी हम बात करने वाले हैं वीडियो में, तो बने रहिए हमारे साथ। देखते हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ दोस्तों, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो जरूर जो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि जैसे ही कोई नया वीडियो लेकर आए तो उसका अपडेट और नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो दोस्तों बढ़ते हैं आगे अपने वीडियो में। और हाँ दोस्तों, अगर आपने टेलीग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाकर के टेलीग्राम पे फॉलो कर लीजिए, जिसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो दोस्तों अगर बात करें कुछ ही दिनों में हमें IPL का ऑक्शन देखने को मिलेगा जो कि दुबई में रखा गया है और ढाई बजे दोपहर से ये ऑक्शन शुरू हो जाएगा। अगर दोस्तों हम बात करें यहाँ पे तो काफ़ी सारे खिलाड़ियों ने अपने आप को रजिस्टर किया है, जो कि रिपोर्ट्स के अनुसार बताया जा रहा है तीन सौ तैंतीस खिलाड़ियों की नीलामी यहाँ पर होनी है इस IPL के ऑक्शन के लिए। और ऐसे में काफ़ी स्टार खिलाड़ी हैं जो कि इस ऑक्शन में आने वाले हैं और काफ़ी सारे टीमों में हमें खेलते हुए दिखाई देंगे। इसी के साथ दोस्तों हम बात करें तो काफ़ी नए चेहरे भी जो है इस ऑक्शन में आने वाले हैं जो कि काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं टी ट्वेंटी लीग्स में, तो बाकी सारे मैचों में जो कि सारी फ्रेंचाइजी यहाँ पर टारगेट करने वाली रहेंगी। इसी के साथ हम बात करें तो Punjab kings के पास जो बचा हुआ है पर्स अमाउंट वो है उनतीस करोड़ रुपए का और Punjab kings के पास आठ खिलाड़ियों का स्लॉट बाकी है, जिनमें से दो विदेशी खिलाड़ी और Punjab kings खरीद सकती है छह इंडियन खिलाड़ी। तो कहीं ना कहीं दो विदेशी खिलाड़ी ऐसे होंगे जो कि Punjab kings को काफ़ी अच्छा इफेक्टिव परफॉर्मेंस दे सके आने वाले मैचों में और कहीं ना कहीं Punjab kings उन्हें प्लेइंग इलेवन में भी जरूर मौका देना चाहेगी, क्योंकि Punjab kings ने रिलीज किया है। हम बात करें विदेशी खिलाड़ी के रूप में तो मैथ्यू शॉर्ट, भानुका राजपक्षे ये ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको Punjab kings ने कर दिया है रिलीज। तो कहीं ना कहीं Punjab kings इनका एक बैकअप, और अगर दोस्तों हम बात करें तो इनके बदले Punjab kings और अच्छे खिलाड़ियों को मौका देना चाहेगी अपने प्लेइंग इलेवन में। हम दोस्तों अगर बात करें यहाँ पे तो Punjab kings के पास अच्छा खासा फॉरेन प्लेयर के रूप में जो ऑप्शन पड़ा हुआ है इस समय वो है जॉनी बेयरस्टो, लियम लिविंगस्टन और Sam Curran, जो कि बल्लेबाजी का दमखम पूरी तरीके से रखते हैं। तो कहीं ना कहीं Punjab kings एक ऑलराउंडर को टारगेट कर सकती है जो कि Sam Curran के बैकअप में Punjab kings के लिए काफ़ी अच्छा काम करने वाला रहेगा। क्योंकि हम बात करें Sam Curran की तो पिछले सीजन उनका जो परफॉर्मेंस था किसी भी तरीके से इफेक्टिव नहीं आया था। बल्ले से उन्होंने कुछ रन बनाए थे लेकिन वो रन Punjab kings को मैच जिताने के लिए काफ़ी नहीं थे और गेंदबाजी से Sam Curran पूरी तरीके से फीके पड़े थे और Punjab kings ने उन्हें इस सीजन भी रिटेन किया है, उन पर काफ़ी ज़्यादा भरोसा जताया है, जबकि साढ़े अठारह करोड़ में Punjab kings ने उन्हें पिछले सीजन खरीदा था।
तो कहीं ना कहीं Punjab kings इस सोच विचार में होगी Sam Curran को मौका देना है और उनकी जगह पे एक और बैकअप खिलाड़ी Punjab kings लेना पसंद करेगी। जैसे कि Punjab kings के पास उनतीस करोड़ का पर्स अमाउंट बचा हुआ है, तो पहला विदेशी खिलाड़ी Punjab kings टारगेट कर सकती है वो है पैट कमिंस। हम दोस्तों बात करें पैट कमिंस की तो काफ़ी अच्छा ऑलराउंड ऑप्शन देते हैं और लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी करने के लिए ये खिलाड़ी काफ़ी अच्छे तरीके से सक्षम है। जिस तरीके से इन्होंने IPL में अपना प्रदर्शन किया है बल्ले से, वो देखना दिलचस्प रहा है और गेंदबाजी से भी ये काफ़ी अच्छे फॉर्म में है। Sam Curran की बात करें दोस्तों तो उनका अच्छा बैकअप बन सकते हैं पैट कमिंस, और पैट कमिंस को पंजाब किंग्स की टीम अगर ले लेती है तो उन्हें जरूर प्लेइंग इलेवन में मौका देना चाहेगी, क्योंकि पैट कमिंस आपको अच्छा डिलीवर कर सकते हैं गेंदबाजी से भी और बल्लेबाजी से भी। दोस्तों ये हो गया पहले खिलाड़ी जो कि Punjab kings इन पे जरूर दांव लगाना चाहेगी। आपका क्या कहना है इसके बारे में ये आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों हम बात करें पैट कमिंस की तो इनका जो बेस प्राइस रखा गया है वो रखा गया है दो करोड़ रुपए। तो कहीं ना कहीं Punjab kings इनमें अच्छा खासा अमाउंट इन्वेस्ट करके इस खिलाड़ी को अपने टीम में ले सकती है। उसके बाद दोस्तों हम बात करें तो Punjab kings का जो डिपार्टमेंट कमजोर है वो रहा है उनकी गेंदबाजी, जो कि स्पिन डिपार्टमेंट को लेकर के आती है। स्पिन डिपार्टमेंट की बात करें यहाँ पे किसी भी तरीके से उनके पास अनुभव नहीं है। यंग खिलाड़ी है राहुल चहर और हरप्रीत बरार के रूप में, जो कि Punjab kings से प्लेइंग इलेवन में स्पिन का रोल प्ले करते हैं। तो Punjab kings यहाँ पे टारगेट कर सकती है स्पिन डिपार्टमेंट में खिलाड़ी को, जो कि नाम है तबरेज़ शम्सी की। तबरेज़ शम्सी काफ़ी अच्छा हो सकते हैं Punjab kings स्पिन डिपार्टमेंट के लिए, जो कि काफ़ी अच्छी गेंदबाजी करते हैं और काफ़ी अच्छे फॉर्म में भी चल रहे हैं। उन्हें विकेट निकालने आता है और उनकी गेंदबाजी ने काफ़ी सारे बैट्समैन को छकाया भी है, जो कि समझ में नहीं आती है। तो कहीं ना कहीं Punjab kings स्पिन डिपार्टमेंट के लिए इन्हें टारगेट कर सकती है। और दोस्तों हम बात करें तो ऑप्शन में Punjab kings के पास अवेलेबल रहेंगे मुजीबुर रहमान, और दोस्तों हम बात करें तो अकील हुसैन जो कि वेस्टइंडीज मुल्क के खिलाड़ी, ये भी काफ़ी अच्छी गेंदबाजी करना जानते हैं। तो Punjab kings इन तीन स्पिनर में से किसी एक को टारगेट कर सकती है इस मिनी ऑक्शन में। देखना दिलचस्प रहेगा Punjab kings कैसे अपने दो ओवरसीज ऑप्शन को पूरी तरीके से यूज करती है इस मिनी ऑक्शन में। आपका क्या कहना है इन खिलाड़ियों के बारे में, क्या Punjab kings इनमें दाव खेलेगी या फिर नहीं, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को देखने के लिए और अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।